सब्सक्राइब करें चर्दिकला टाइम कीवी को और लेटर स्ट अपडेट पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को इस नाम आधारा पाऊ नाव्या पै तेरी शर्ना जो तुद भावै सोई करना रहाओ सोग हर्ख मैं आवन जाना तिन सुख पाया जो प्रवभाना अगनु सागर महाव्या पैमाया से सीतल जिनसत गुर पाया राखने प्रवरा खनहारा कहो नानक क्या जमत विजारा वाई गुरु जी का खालसा वाई गुरु जी की फत्य तन तन गुरु अरजुन देव सचे पात्सा जिना दा सारा जीमन पढ़के इस समझ आंदी है कि उन्हा ने अकाल पुरु पर मेशर नू कितनी जड़ता दे नाल मन्या और सारा जीमन उस दी रजाविच रादी रहके बतीत की ता क्यूंके उन्हा दे अंदर एपूरन विश्वाश सी के जेड़ा उस पर मातमा दी शर्न विच पैजाएगी उन्हों किसे तरह दा डर मनन दी लोड़नें वाप फरमा दे ने पैरो महला पंजमा उठत सुखिया बैठत सुखिया पाव नहीं ला गय है जां ऐसे बुजियां रखा एक हमारा स्वामी सगल घटां का अंतर जामी सोई अचिंता जाग अचिंता जहां कहां प्रबतू वरतंता कार सुक वसेया बाहर सुख पाया कहनानक गुर्मंत जड़ाया तो गल की गुरू पाच्छा था जीमन पढ़के देखो जीमन विच मुश्कलां ते बहुत आई हैं दोखियां ने उत्पात बड़े कीते होर ता होर बाबा प्रथी चंद जो गुरू रामदास जीदे वड़े सपुतर हम जो गुरू अरजन देव जीदे वड़े पाई हम उन्हां ने कितने उत्पात कीते हम कैसी हैं कैसी हैं बाता कीती हैं पर तानगुरू अरजन देव सचे पात्सा सदा अडोल रहें उन्हां ने अपनी रसना तो कदे एक भी शब्द बाबा प्रथी चंद जीदे वरुद नहीं बोलें बाबा प्रथी चंद ने अपने वलों कोई कसर नहीं चटें एक गलां सान कि बात्सा सब बाबा करों दियां कि गूरू अरजन दे पात्सा नूँ कितना पर two спर्मा देनने पहोनां वयापैते तेरी शर्नां ऋस पराणी नू कोई डर नहीं वयापताऀा पावो दें दर असर्न का पहुंद जेडा तेरी शवर्न वचाजाएं हे पर मात्मां जेड़ तेरा ओट आसरता कलव क्योंके जो तुद भावे सोई करना जो तेनु चंगा लगदा है वो ही होना है जदो मैं आसावरी राग विच चार सो दस अंगते पाठ कीता कारन करन तुम हां अवरन सुजह मुँ हां करें सो हो ये हां सहज सुख सो ये हां अख्या जदो मैंनु निश्चा है कि तु मेरा मलक है तेरे होकम तो बिना कुछ हो नहीं सकना ते फ़र मैंनु की लोड़े चिंता कर करें तो हो ये हां सहज सुख सो ये हां जे थोड़ा जया गुरु अरजन देव जी जीमन उते चात मारी पृठी चंदीदा प्रेरिया होया सुली खान चड़ाई करके आगे सुली खान दे चड़ाई करके उन्दा कुई कार नहीं सी वो सिर्फ प्रिथी चंदा परेरिया होया उदी चोकोते आया कुदर्ती गल्ले सिरी अमरसर साहिब दे अंदर गुर्सिखां मेचे इस कल्दी चर्चा होई भी सुली खान चड़ाई करके आ रहे तनगुरु अरजन देव जी महराज जी सेवावज कठे होके सिखाने बेंती की गुरु अरजन देव पाथ साह जी ने आप लिखे प्रथमे मता जे पत्री चलामू दुतिये मता दोए मानू खुप होचाउ तुतिये मता किछ करू उपाया मैं सब के छिछोड प्रब तुम ही त्याया पहला मश्वरा सी गुर सिखानदा माराज कोई चुठी लिखके पेजनी चाही दी है प्रथमे मता जे पत्री चलाउ तांजो सुली खानू पुछया जाए असी तेरा कीव गाड़े है तू क्यों चड़ाईगर के आ रहे है मारे चुप रहे हैं दुतिये मता दो एमान खुप होचाउ दूजा मश्वरा दूजी राह सी के दो बंदे पेजने चाही हैं जेड़े जाके सुली खान न गल कर मारे फिर भी चुप रहे हैं तृतिये मता किछ करो उपाया तृतिये सला एसी महराद जे चुठी भी नहीं पेजने बंदे भी नहीं पेजने फिर कुछ उपाय यतन करना चाही है ते गुरू पात्सा ने की क्या मैं सब के चछोड प्रब तुही ते हाया ए पंगतियां पढ़के ए शब्द पढ़के विचार के गुरू अरजन देव जी दे जीमन वल चात मार के सपस्त औरते समझाओंगा है कि कितना परुसा है अपने मालक पाऊना व्यापै तेरी शर्ना जो तुद पाऊवै सोई करना हे मालक होना ते हो कुझा जो तेनु चंगा लाना इस वास्ते किसे ही तड़ा किया मितर सुतनाल भाई किसे ही तड़ा किया कुर्म सके नाल जवाई किसे ही तड़ा किया सिकदार चुदरी नाल अपने सुआई हमारा तड़ा हर रहा समाई क्योंकि परुसा है पाऊना व्यापै तेरी शर्ना जो तुद भावै सोई करना एह है रहाओ दी पंगर एह है शबदा सेंट्रलाइटी है हुन महराज पहले पादविट फर्मादे ने पह मैं रचेओ सबसंसारा असर शबत पहो है पर जदोई दिन आल कोई सिबंद की आ जाए फिर पहोदा पह बन जाए अर्थ एदा भी हो हुई है पहोदार थ भी डर है ते पहदार थ भी डर है पर पह मैं रचेओ सबसंसारा इस सारा संसार जेड़ा है ए डर दे पर भाव थने पाव सारे संसार दे अंदर ए डर व्याप रिया है पर तिस पहोना ही जिस नाम अधारा ओसनू कोई डर ने है जिसनू हे प्रभू तेरे नामदा आसरा हूँ गुरू पाज़ा ते फरमा दे जाको मुश्कल यात बने तोई कोई न दे लागू होई दुश्मना साक भी पज़क खले सबो पज़े असरा चुके सब यसरा हूँ चित आवे उस पार ब्रम तान लगेन ततीवाँ पहोना व्या पै तेरी शर्ना जो तुद बहवे सोई करना रहाँ पैमेलच यो सब सुनसारा तिस पहोना ही जिस नाम अधारा जिसने अपने अंदर परमातमा दे नामदा आसरा पका कर ले उन्हों कोई डर ने प्यापने बाकी सारा सुनसार डर भी चैए पात्षाह खूर भी बड़ियां डूंगियां रमदा समझाते हैं डड़ा डर उपजय डर जाई जिस ने अंदर परमातमा दा डर है उन्हों सुनसार दा कोई डर ने जिना पहो तिनना है पहो मुच पहो ने पवेयां जिना दे अंदर परमातमा दा डर है उन्हों सुनसार दा कोई डर ने ते जिड़े केंदेन सी परमातमा तो ने डर दे मुच पहो ने पवेयां उन्हों बहुता डर वे आपना तो कल की गुरु अर्जन दे पाच्छा सानू ओस परमात्मा दे नाम नाल जुड़न दी परेर न कर रहे पेमेरतेयो सबसंसारा तिस पहो नाही जिस नाम अधारा पहो नाव्यापे तेरी शर्ना जोत दुबहवे सोई करना इदे विच कोई शक नहीं कि ए अवस्ता बहुत उची है इस तनादा परुसा वे शवाश होना बड़ा कठन है इससे नहीं असी संसारी लोग हर वेले दो चीजां में पसे रहने दो ख़ते सुख, खुशी अते गमी मारी जी कोई मुशकल आजाए सानू चिंता व्यापती मारी जी कोई परापती हो जाए ते खुशी व्यापती फिर मारी करने सोग हर खमे आवन जाना इज़ी पठकना है एक अदे मुक नहीं सकते जदो ती करसी संसार ना चंबडे रमांके संसार दी हालत ते बड़ी सपश्ट है एता अदल बदल हुंदी रहने को जड़ा संसार विट आयाउने जाना भी जरूर है जड़ा जम्याउने मरना भी जरूर है जे कुझ सानू मिले आव जा भी सकना जदो ती करसी ना दुआ अवस्ता विट फसे रमांके सोग हरक मैं आवन जाना सोग केंदेने चिंतानू ते हरकन खुशिए इन वी ते मनुखनू आवन जाना पठकना लगी रहेगी जम्मन मरना लगा रहेगी पर जिड़े प्रभू ते पाने विच तिक जानके तिन सुख पाया जो प्रभ पाना तिन दे ननेनू सेहरी एतिना ने बड़ पागिया ने सटास्ते सदीवी सुख प्रापिए इसलिए पाचसर करें प्यारे हो जे तुसी अबनासी सुख चौँदे हो ता मेरे अनभा विचता एह है रसना गुन गो पाल निद गाईन। शांत सहज रहसमन उपजेओ सगले दूख पलाईन। जो मंगें सोई सोई पावें सेव हर के चर्न रसाईन। जनम मरन दो हूंते छूटें। पवजल जगत तराईन। खोजत खोजत तत्वी चारेओ दास गोविंद पराईन। अबनासी खेम चाहें जेनान का सदा सिमर नाराईन। अबनासी सो कुसन। के देन। जिड़ा कदे नासन। जिड़ा कदे गवाचे न। बाकी ते सारे संसार दी जो हालत हैं। जिस ग्रे बहुत तिसे ग्रे चिंता। जिस ग्रे थोरी सो फिरे बर्मंता। दोहुं बे वस्ता ते जो मुक्ता सोई सोहेला पाली हैं। जिदे कुड़ भूती हैं। उनु भी चिंता लगी हैं। किदरे चोर लुटना नहीं। किदरे सरकार नूँ पता ना लग जाए टेक्स ना मंग लग है। कोई होर किसे तरह नुकसान ना हुए। जिस ग्रे बहुत जिसे ग्रे चिंता। जिस ग्रे थोरी सो फिरे बर्मंता। जिदे को लोड तुमी काटे हैं। उप्चारा पठकरें। ते दूहुं बे वस्ता ते जो मुक्ता। सोई सोहेला पाली हैं। ग्रे राज मैं नरक उदास करुदा। बाव बेद पाड सबसोदा। चिड़े लोक सन सार्विट खचतने। उनानु ते भाई ए दो में चीजां चंबडिया रहें। उना लिये जम्ण मरना में ठीके रहें। पर तेन सोख पाया। जो प्रभ पाना। मैं पगत कबीर जी नूँ पुछे आं। पगत जी तो आनु ए सहज अवस्ता कि में प्राप्त होगी। मेरे नाल ए भापरी कटना है। मैं शिर्यखन पर सेव दियां। जूटियां बहुत काटे लोंगा सी। पर संगत अते परवार दे प्यार करके। मैं एक कंटा सवेरे शाम। रखे होई सिर्यखन पर सेवेट हाजरी परदास। एक दन दी घल हैं। सदार संदर संगी फोजी दे घरें। शाम नू छे तो सत वजे तक दास ने पाठ करना सी। परवार नू मीं पता सी, संगत नू मीं पता सी, गरंती संगी नू पता सी। दास हमें सिर्फ पूंचया। जदों पाठ लेन लगां, पाठी सिंग पासूं, पंगती पक्रन लगां। ते पाठी सिंग भी अपनी थां तों छडेया, हिलेया के हूं ग्यानी जी बैठ नू। पर एन उस वेले किसे प्रेमी ने आके कानमिच कह देता। ग्यानी जी तो आड़े पाइसाब दा एक्सिडेंट हो गया। मन दा पेंडूला में हेल गया। होनो ओस वेले केड़े पासे कदम रखा। पाठ लमा के उदर जामा। अंदरों आवाज आई। जो होना होते हो गया। पर तू पाठ कर। दास ने गुरू पर उसे पार शुरू कर देता। शाम दा समा सी पगत कवीर जी दी बानी चल रही सी। थोड़ी देर विची शब्द आया। जो किच होवा सो तेरा पहना। जो इव भूजे सो सहज समाना। मन नू टेक मिल गई। मन नू अनंद आ गया। बस फिर उस समा एक कंटा जो बीते आ। उस अनंद नू बर्नन नहीं कीता जा सकता। संगत्वी जुड़ गई। दासनू ओ एक्सीडेंट वाड़ी गली पुल गई। मुर मुर के ही याद आया। जो किच होवा सो तेरा पहना। जो इव भूजे सो सहज समाना। उठों पाठती सेवा करके गुर्दवारे आके कथा कीती। कर चला गया। सब परवार सुता सी महवी सौंगे। ओ गली नी चेते रही। सवेर भेले। जदो फिर गुरु का अर्विज जान लगा। ते ओ ही पाई नजर आया। पुछया पाई सुनया सी तेरा कोई एक्सीडेंट हुए। नहीं भीर जी ओ ट्रक दा डीजल पाईप लीक कर गया सी। कोई एक्सीडेंट नहीं हुए। मेरा केहन दा मतलब जदो गुरु किर्पा करे मन इस तना टिक जाया। फेर ओ सीतलता ओ शान्ती मेर दी। तो गुरदेव केहन ने सोग हरक मैं आमन जाना तेन सुख पाया जो प्रभ पहना अगन सागर महां ब्या पहमाया। इस संसार अगदा समंदर है। एद विच तरिशना दी अगबल रही है। और जेड़े इस तरिशना दी अगदों प्रभावत ने उना ते ए महां व्यापै माया। इवड़ी माया उना अपने असर ताले जो। पर नाड़ी लिखे है से सीतल जन सतगुर पाया। ओ शांत रेंदेने। और दाविच राजी रेंदेने जना ने सतगुर दे उपदेशनू पाले। ओ फिर की केंदेने। उना दा की पर उसे है। राख ले प्रभ रखन हारा। कौनानक क्या जंत विचारा। उना नू प्रभू आप रख लेंदे। आप उना दी हर जगा ते साहेता करा। और एक अल पढ़ते लही सुनते लही। पर महराज केंदेने। गुर्मुखानू पर तीत है हर जीयो। मनमुक परम पुलाया। हर जी ए तेरी वड़े आई। पगतां की पैज रक तूं स्वामी। पगत तेरी शर्नाई। पच्सकन ने राख ले प्रभ रखन हारा। कौनानक क्या जंत विचारा। ये जी बचारा की है। ये दी की पाया है की समर्था है। हे मालक तूं आप ही किर्पा करें। इस माया तूं इस चिंता ते सोग तो बचा सकते। तू आप ही अपनी चर्नी लाके हर मुश्कल तो बचा सकते। इसलिए सारे शब्दा नचोड़े हैं। के पहुनाव्यापै तेरी शर्ना जो तुद भावै सोई करना। जो संसार दे अंदर हो रहे हैं या हुवेगा। वो तेरे हुकम में जा। गुरू रामदास ची ते केंदे। मेरे हर जीयो सब को तेरे वस। असाँ जोर नाई जे किछ कर हमसा कें। जियों पहवै तेवै बख्ष। सब जीयों पिंड दिया तुदे आपे तुदे आपे कारे लाया। जेहा तुँ हुकम करें तेहे को कर्म कमावै। जेहा तुद तुर्लिक पाया। इस रही। आओ उस परमातमा ते परुसा जाई। उदी शर्न में जो पह जाईए। बस फिर वापी अंग संग सहाई हुंद है। इस सारे शबदा नचोड़े हुए है। पाऊ नाव्या पह तेरी शर्ना। जो तुद बहावै तो ही करना। तो गुरु महराज ने सान। टेंदिया नू किस तरह तीरिज देके उस परमातमा ना जुडंदी परेरना कीती है। वाए गुरु जी का खालसा। वाए गुरु जी की फते। शर्ट सर थे टुडंदी